लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
देश में लॉकडाउन की अवधि 17 मई तक बढ़ा दी गई है। लॉकडाउन की अवधि 3 मई को समाप्त हो रही है। इससे पहले गृह मंत्रालय ने आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत देश में लॉकडाउन की अवधि 4 मई से अगले दो हफ्ते के लिए बढ़ाने के आदेश जारी किए हैं। इस दौरान देश में सार्वजनिक परिवहन जैसे बसें, ट्रेनें और विमान आदि बंद रहेंगे। हालांकि गृह मंत्रालय द्वारा ग्रीन जोन और ऑरेंज जोन में कुछ राहत दी गई है। वहीं रेड जोन में किसी भी प्रकार की कोई रियायत नहीं दी जाएगी। गृह मंत्रालय का कहना है कि देश में कोरोना से स्थिति बिगड़ती जा रही है। बढ़ते संक्रमण के आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया गया है। गृह मंत्रालय के अनुसार देश के सभी जोन में रेल, मेट्रो, सड़क मार्ग, हवाई मार्ग, स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक संस्थान, धार्मिक स्थल आदि पूरी तरह से बंद रहेंगे। वहीं मंत्रालय का कहना है कि ऑरेंज जोन में चौपहिया वाहनों में ड्राइवर के अलावा दो अन्य लोगों को बैठने की अनुमति होगी। वहीं दो पहिया पर केवल एक व्यक्ति की अनुमति होगी। बहरहाल स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार देश में रेड जोन में 130 जिले, ऑरेंज जोन के तहत दो सौ चौरासी जिले और ग्रीन जोन के तहत 319 जिलों को रखा गया है। इनका हर सप्ताह आकलन किया जाएगा। संक्रमण के केस बढ़ने या घटने के हिसाब से जिलों के जोन को बदल दिया जाएगा। हालांकि सरकार की तरफ से लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने की कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है। अभी तक देश में लॉकडाउन लागू करने से लेकर लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित करते हुए लॉकडाउन का ऐलान किया है। लेकिन इस बार लॉकडाउन बढ़ाने की घोषणा गृह मंत्रालय के द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम एक्ट में बदलाव करते हुए प्रेस रिलीज के जरिए की गई है। बता दें कि पीएम मोदी ने सबसे पहले 24 मार्च को देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए 14 अप्रैल तक का लॉकडाउन लागू किया था, जिसके बाद लॉकडाउन की अवधि बढ़ाकर 3 मई तक कर दी गई थी।